इस वीडियो में मैं आपको बताने वालाओं friends कि आप instagram rails वीडियो का music, audio या फिर dialogue जो है आप कैसे save कर सकते हैं और फिर आप उस save किये विए music, dialogue या फिर sound पर आप अपने वीडियो कैसे बना सकते हैं तो यह जानने के लिए आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तिक देखिएगा और अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं इस चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाले नोटिफिकेशन बेल को दवा कर और जरूर किलिक कर दीजेगा चली वीडियो को स्टार्ट कर सब्सक्राइब करने की करते हैं की नीचे देखिए आपको यहां पर originalmaya doожट दिखने को मिल जाएगा तो अब आपको इस करने कors पर जितने भी बीडियो बने होंगे वह सारे वीडियो भी यहां पर आपको दिखने बीजाएंगे तो इस आपको सेव करने के लिए आपको यहां सेव औडियो पर कलिक कर देंगा और उसके राप उपर आपको यह three lines पर click कर देना है और उसके बाद आपको यहाँ save पर click कर देना है उसकी बाद friends देखिए یہाँ audio में जब हम यहाँ पर click करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने सारे audio आ जाएंगे जिसको आपने save करके रखा होगा तो आप दिक सकते हैं मैंने चार audio और और डायलोग को सेव करके रखा है तो आज तो बाया चुका है अब फ्रेंट्स आप जिस भी आडियो या डायलोग पर अपने वीडियो बनाना चाहते हैं उस आडियो पर क्लिक कर दीजे और आडियो पर क्लिक कर दीजे और फ्रेंट्स नीचे आपको यह option मिल जाएगा कुछ आडियो पर क्लिक कर देना है उसकी बाद दोस्तों आप यहां रिल्स वाले आइकन पर अपने finger को प्रेस करके आप उस आडियो पर अपना वीडियो बना सकते हैं तो इस तरीके से आप इस्टाग्राम रिल्स वीडियो का जो है ओडियो सेव कर सकते हैं और फिर आप उस पर अपने वीडियो बना सकते हैं अगर वीडियो पसंद आया है इस वीडियो को लाइक करिए चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजिए